नमस्कार आपका स्वागत है फटाफट खबरों में आज हम लेकर आए हैं हिमासल प्रदेश के हट छोटी बड़े शहर के सबसे तेज और ताजा खबरे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो कहां से देख रही हैं कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताईए निवार को घोशित हुए नालगर सीट से कॉंग्रिस के हरदीप सिंग बावा देरा से मुक्यमंतरी सुक्विंद्र सिंग सुक्कू की पतनी कमलेश ठाकूर ने जीत दज की वही हमीरपूर सीट से भाजपा के आशिश शर्मा ने उप्चनाव जीता उप्चनाव नतीजों के बाद अब विधान सभा में विधायकों की संख्या फिर से 68 हो गई कॉंग्रिस के पास अब 40 विधायक हो गए हैं वहीं भाजपा के विधायकों की संख्या 28 हो गई उपचणा में कांग्रिस ने जहां दोनों सीटे काफी अंतर से जीती वही भाजपा ने एक सीट कांटे की ठकर के बाद जीती है मुख्यमंतरी सुक्विंद्र सिंग सुक्व ने कहा कि जनता ने धनबल को हराया और जनबल की जीत हुई ये प्रदेश के मद्दाताओ के साथ साथ कॉंग्रेस के महिंती कारिकरताओ की जीत है प्रदेश की जनता ने खरीद परोक्त की राजनीती को नकार कर अपना वोट राजी में राजनीतिक पारदर्शिता को बनाए रखने के लिए दिया उन्होंने का कि देरा में 25 वर्षों के बाद कॉंग्रेस प्रत्याशी की जीत हुई और नालागर में कॉंग्रेस प्रत्याशी बड़े अंतर से जीते हिमाचर प्रदेश में अब कोई भी पार्टी आने वाले 50 साल में खरीद फरुप्त की राजदीती करने की हिम्मत नहीं चुटा पाईगी कई भागों में एक सब्ता तक मौसम खराब रहने के असार दो दिन के लिए भारी बारिश का अलाए हिमाचर प्रदेश के कई भागों में आगामी एक सब्ता तक मौसून की बारिश चारी रहने का पूरवानुमान है मौसम विग्यान केंदर शिम्मला की ओर से राज़े के कई हिस्सों में 19 जुलाई तक मौसम खराब बने रहने की संभावना अंचुताई गई 16 जुलाई के लिए कुछ भागों में भारी बारिश का या लो अलर्ट जारी किया गया राज़ानी शिम्मला में शनिवार को हलकी धूप खिलने के साथ बादल चाए रहे कांगरा में लगे भूकम के जटकी राज़ा के कांगरा जिले में शनिवार दुपैर बाद दो बचकर 27 मिनट पर भूकम के जटके महसूस किये गई रिक्टर स्केल पर इसकी तीवरता 3.6 मा पी गई जमीन के भीतर इसकी गहराई 5 किलो मीटर रही नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलाजी के अनुसार दिन में तीन बार हलके जटके महसूस किये गई जिन लोगों ने जटके महसूस किये वे घरों से बाहर निकले हाला कि जटकों की तीवरता कम होने की वज़े से ज़ाद अतर लोग इने महसूस नहीं कर पाए कांगरा जिले का अधिकान शेत्र भूकम की दरश्टी से अती सम्वेदंशील यानि सिस्मिक जोन पांच में आता है इसलिए यहां बार बार भूकम के जटके मैसूस किये जाते हैं कभी नसीब नहीं होता था एक वक्त का खाना आज असिस्टेंट प्रोफेसर बन कर रोशन किया गाओं का ना बटियात की रंजे पंचायत के भौट गाओं के डॉक्टर भरत सिंग का चैन केंडरिय विश्विद्ध धर्मशाला में असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी के पत पर होने से शेतर में खुशी का माहौल है भरत सिंग ने विकट परिस्थितियों में अपनी पढ़ाई को पूरा करते हुए सहायक प्रोफेसर के पत पर न्युक्ति लेकर शेतर का नाम रोशन किया भावी पीड़ी के लिए ये उपलब्दी हासल करके एक संदेश भी दिया प्राइमर इसनातक वाइसनातक उत्तर के आगे की पढ़ाई सेंट्रल युनिवरस्टी धर्मशाला से करने के बाद पीएजडी की उपादी गर्दी समुदाई के लोग साहित्य आधारत विशेपर दोहजार तेईस में हासल की वीकेंड पर भारी संख्या में सैलानियों ने किया हिमाचल का रुक वीकेंड पर भारी राजियों से शनिवार को भारी संख्या में परेचकों ने हिमाचल का रुक किया इसके चलते परवाडू टोल बेरियर पर दिन भर जाम लगा रहा शनिवार दोपहर बारा बजे से जाम लगना शुरू हुआ लगब डेड़ किलो मीटर तक वाहन रेंग रेंग का टोल बैरियर तक पहुचे इससे परेचक काफी परिशान हुए जिने टोल बैरियर पर परची नहीं कटवानी थी वे भी जाम में फसे रहे बैरियर पर हिमाचल में पंजिकरत वाहनों के लिए अलग से कोई लेन नहीं है हाला कि जल्दिय परवानू टोल बैरियर पर आपकारी एवम कराधान विभागने परेचकों के लिए फास्टेक के सुविधात देनी जा रहा है नालगर की जनता के विश्वास को कभी तूटने नहीं दिया जाएगा नालगर विधानसवाज शितर से उपचनाव जीतने के बाद नवनिर्वाचित विधायक हरदीब बावा ने कहा कि नालगर की जनता ने उनके ऊपर भरोसा जताया है उसे कभी तूटने नहीं दिया जाएगा नालगर के विकास के लिए जीजान से काम किया जाएगा भाजपा की ओर से उन पर जो बाहरी होने और स्यम को धरती पुत्र होने की बात की थी उसे जन्ता ने पूरी तरह से नकार दिया है भाजबा ने चुनाव जीतने के लिए सबी हतकंडे अपनाए लेकिन नालगड की जंता ने सूजबूज का परिचेय देते हुए विकास के लिए कॉंग्रेस स्तरकार का साम दिया उन्होंने जीत कश्रे नालगड की जन्ता को दिया, बावा ने कहा कि जन्ता ने उन पर भरोसा जताया और अब उनकी जिम्मेदारी जन्ता के प्रती और भी बढ़ गई है हिमाचल विधान सभा में बाप बेचे के बाद पहली बार पती पत्नी होंगे एक साथ हिमाचल प्रदेश विधान सभा में पती वा पत्नी एक साथ विधान सभा में होंगे देरा उप्चना में कॉंग्रेस प्रत्याशी एवं सीम सुकुंदर सिंग सुकु की पत्नी कमलेश ठाकूर 9399 मतों के अंतर से चुनाओ जीती है ऐसे में अब राजे विधान सभा में सुकु वा कमलेश एक साथ दिखेंगे एमाचल प्रदेश के राजनीति कितिहास में ये पहला मौका होगा जब पती पत्नी एक साथ सदन में होंगी हाला कि इससे पहले पिता वा पुत्र विधान सभा में रही है इससे पहले जब जैराम छाकुर सीम थे तो उस समय पूर्व सीम वीरभद्र सिंग एवं उनके पुत्र विक्रमा दित्य सिंग विधान सभामी थे MBA कोर्स में प्रवेश प्राप्त उम्मीद्वारों की पहली सूची जारी इस तारीक को खुलेगा फी पोटल हिमाचार प्रदेश शुषविद्याले की यूनिवरस्टी बिजनस स्कूल की MBA कोर्स में प्रवेश प्राप्त उम्मीद्वारों की पहली सूची जारी कर दी गई सत्र 2426 के लिए MBA की सबसिडाइज सीट पर प्रवेश के लिए मेरिट की आधार पर ये सूची जारी की इस सूची में शामिल उम्मीद्वारों को अब 20 जुलाई को तो पहल एक वज़े तक फीस जमा करवानी होगी फीस ऑनलाइन जमा करवानी होगी इसके लिए फीस पोर् कर देव समाज का फूटा गुसा मनाली में बैचक कर लिया बड़ा फैसला मनाली को तसकरी को लेकर देव समाज के प्रतिनिदियों का घुसा फूट पड़ा नगर ब्लॉक के सबी प्रतिनिदियों ने शनिवार को मनाली में बैचक आयुजित कर गौमाता के साथ हो रहे अत कत्रित होकर धर नाप्रदर्शन करेंगे देव समाच के जिलाध्यक्ष मकरदर्श शर्मा ने कहा कि गौहत्या वतसकरी किसी भी सूरत में बरदाश्ट नहीं की जाएगी चंबा में बरसात को लेकर बिजली बोर्ड अलार्ट फील्ड स्टाफ की छुट्टियां रद्द मौस आने के निर्देश जारी कर दिये गए ये निर्देश शिफ्ट में काम कर रहे करमचारियों पर लागू रहेंगे विद्धित्यवस्ता को सुचारू रखने के लिए करमचारियों की शिफ्टों में ड्यूटी लगा दी गई है बिजली बोर्ड चंबा के फोर मैन, समेट अन्य तक्नी की करमचारी बरसात के दोरान केवल आपात काली इस्तिती में ही चुट्टी पर जा सकेंगे सुचना मिलने पर पुलिस चौकी निहरी की टीम ने मौके पर पहुच कर जांच शुरू कर दी जानकारी के अनुसार इको में ट्रक फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन के लिए लकडी भर कर चतरी टीपरा से सुंदरनगर के धनोटू के लिए आ रहा था इस औरान जब ट्रक पांगणा के समीप जाच में पहुचा तो ट्रक अनियंत्रित होकर सडक से नीचे खाई में लोडग गया गटना के समय दुर गटना ग्रस्त ट्रक में चालक सहीद दो लोग सवार थे जिने गंभी चोटी आई हैं तो यह थे आज की पटाफच खबरे हम मिलेंगे अगले बुलिटिन में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिन